investors welcome back once again to insiderpedia तो दोस्तों आज हम बात करने वाल है fine organic industries limited का अभी quarterly result आया तो अभी हम देखेंगे quarterly result कैसा है और उसे के साथ साथ कुछ investing के नए concepts भी सीखेंगे तो चलिए चलते हैं देखते हैं usually जब हमारे सामने कोई company आती है तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि उसका price क्या है और उसका PE क्या है तो PE जो 47 का है तो फिर हमें काफी high लगता है क्योंकि यह share जो है काफी ज़्यादा लंबे समय से उपर जाता ही चला जा रहा है और फिर 47 का high तो मेरा एक question है और आप इसको consider करिए और हो सके तो आपने mind में सोच करके रखिए क्योंकि यह इसका जवाब इस वीडियो के end में मिलेगा और नहीं तो फिर comment section में लिख लीजिए ताकि मुझे भी पता लग सके कि आप क्या सोच रहे हो तो अगर यही company का यही share अगर आपको 34 के PE या 33 के PE पे मिले तो क्या आप भी buy करोगे मेरा कहने का मतलब यह है कि अभी current time में इसका PE जो है 50 का चला है क्या भी 47 या approximately 50 के पास आस पास चला है अगर यही 30 32 या 35 के अंदर का हो 33 34 का PE हो तो क्या इसे buy करोगे तो यह है अगर आपका जवाब है कि हाँ buy करोगे तो comment section में लिखो कि yes I will buy at a PE of 33 और चलिए देखते हैं कि क्यों कि यह company का share तपसे मैं देख रहा हूँ जब इसका share price कहीं जो है 2000 के आस पास trade कर राता है यहाँ पे और तपसे लेकर कि यह share 7000 रुपे का चला गए quarterly result की अगर बात करें तो इनका जो revenue है यानि top line जो है 900 938 करोड का हो गया यह अभी जो है update नहीं हुआ है तो यहाँ पे मैंने PDF निकाली हुई है इन lack में दिया हुआ है तो यहाँ पे अगर देखें यह वाला जो data है तो 938 करोड रुपे है जो कि last year की बात करें तो यह था 438 करोड आल्मोस्ट double से भी जादा हो गया है अभी यहीं पे दोसरी चीज़ देखें कि जो इनका profit थे और 938 करोड यह जून क्वाटर से भी जादा है और वहीं पे अगर आएं नीचे है और देखें इनका जो है EPS यानि अर्निंग पर शेर एक शेर के पीछे की अर्निंग क्या है तो 66 रुपीज हो गई है जो last year 16 रुपीज थी 16 रुपे थे वो बढ़ करके 66 हो गई है चाचच रुपे हो हाउ है नहीं करते कि पी हाई है लेकिं कोई भी हाई नहीं होता अगर उसकी ग्रोथ हो जीस ह horn में इसमें ग्रोथ दिख रही है जो 16 का पीजो है आपका 66 को गया जो कीgenesया में रीवन्यू डबल हो गया है अब इस हे साफ से जो है अगर हमारा आज का भी पी अगर ये में आज डेट है 3 नमबर आप 11 नमबर को इसका जो है देखिएगा कि इसका पी आपको क्या दिख रहा है अल्ली मार्नी मार्केट खुलने से पहले यह जरूर चेक करिएगा और चलते हैं और देखते हैं कि अब इनका एक्शुल पी क्या होगा तो पी जो है दो चीजों से मिल करके बनता है एक प्राइस यानि जो शेर प्राइस है और उसके के नीचे अर्निक earning को divide करते हैं यानि EPS earning per share तो अगर यहाँ पे इसका earning पिछले 12 महीनों का यानि 4 quarter का अगर EPS calculate करें तो वो कुछ इस तरह से calculate होता है यह 4 को पिछले 4 quarter का हम add कर देते हैं और यहाँ पे आकर के हम अगर paste करते हैं चुकि मैंने already बनाया हुआ तो 125 का है और यहाँ पे TTM में yearly वाले section में आकर के देख सकते हैं 125 का है और अगर हम नया EPS calculate करें यानि 3 quarter जो यह हैं इंका ले लें और यहाँ पे मैं आकर के यहाँ पे paste कर देता हूँ और चुकि यह अब सेतंबर 2022 का result आ गया है और जो 2021 की जगे अब 22 आ गया है तो 22 का सेतंबर 2022 का जो है EPS यहाँ पे put करेंगे जो की 66.09 चलिए हम से 66 ही put कर देते हैं तो यह actual हो गया आपका एक minute मैंने कुछ यहाँ पे profit calculate के लिए है मुझे EPS calculate करना था ठीक है तो मैं यहाँ से EPS copy कर लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पे हमारा EPS 174 का था जो अभी जो कल की date में 125 था जो कि आज result आया result अच्छा है 174 का हो गया अब 174 को current share price से divide कर दे current company का share price चल ला है 5938 तो मैं यहाँ पे google पे लिफूंगा 5938 divided by और जो हमारा EPS निकल गया अब यह P निकल की आगया 33 का तो आप समझ सकते हैं कि यह P यह वहारा 33 का आगया और अभी P दिख रहा है 47 का जैसी अभी यह update होगा हो सकता है एक दो घंटे में screener पे update हो जाए तो यह P तुरेंट आपको जो है 33 का दिखने लगागा इसलिए कहते हैं कोई P जो है करता है कि यह share काफी overvalued है फिर company की growth होती है फिर company का P घड़ जाता है और इस तरह से देख सकते हैं कि यह P जो है जब मैंने buy की करने के लिए सोच रख रहा था कि उस time year 2020 में तो यह P 60 का दिख रहा था जो की काफी high था अभी भी 60 का नहीं है बलकि 47 का है क्योंकि इसकी earning बढ़ते चली जा रही है बस क्या इस company में मैं invest करूंगा company अच्छी है growth है business सब कुछ मोठ है अच्छा company का competitive advantage है लेकिन recent में इतनी जादा growth क्यों आ रही है उसका मुझे कोई reason नहीं पता लग रहा क्योंकि यहाँ पे conference का learning conference का कोई हो नहीं दी तो management का जो मैंने interview सुना वो काफी 3-4 साल पुराना जब IPO के time का interview था तो मुझे actually पता न demand gap की वज़े से तो यह जाना काफी जरूरी है कि जो growth हो रही है अगर यह sustainable है तो यह 33 का PEE काफी undervalued हो सकता है लेकिन अगर किसी supply demand के throw अगर यह profit growth हो रही है यह earnings growth हो रही है otherwise फिर issue है इसलिए management की commentary सुनना काफी important हो जाता है जो कि अभी मेरे पास नहीं है जो मैं इसको समझ नहीं पा रहा हूँ इसलिए मैं इस company को अभी current के time पर avoid कर रहा हूँ तो उम्मीद करता हूँ यह video अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो like करें और चैनल को subscribe कर लिए इस तरह की video और आपको इसी channel पर मिलते रहेंगे तब तक के लिए take care have a good day